इस वीडियो में हम आपको बताएंगे LOCKOUT TAGOUT के बारे में। LOCKOUT TAGOUT यूज़ कैसे करते हैं, इसका फॉर्म फिलअप कैसे करते हैं। इन सबसे पहले आपको मैं बताऊंगा कि LOCKOUT TAGOUT होता क्या है। LOCKOUT TAGOUT physical energy को आइसोलेट करने के लिए एक सेफ सिस्टम ऑफ वर्क होता है, जो कि परमिट टू वर्क सिस्टम के अंतर्गत आता है। एक्सीडेंट को अवॉइड करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। आइए हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। जब कभी भी आपको अपने घर में किसी फ़ैन को रिपेयरिंग करना है, रिपेयरिंग करने के लिए आप क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी को कट ऑफ करेंगे, आइसोलेट करेंगे। जब इलेक्ट्रिसिटी को आइसोलेट करने के लिए आप सिंपल से स्विच को ऑन है तो उसको ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद से आप सीधा फ़ैन के पास आके उसको रिपेयरिंग का कुछ काम करेंगे। जब आप रिपेयरिंग कर रहे हैं तभी कोई दूसरा आदमी आके, उसको मालूम नहीं है कि आप रिपेयरिंग कर रहे हैं, दूसरा आदमी आके वो स्विच ऑन कर दिया। इसी खतरा को रोकने के लिए हम वहाँ पे एक लॉक लगा देते हैं और एक टैग लगा देते हैं ताकि कोई दूसरा आदमी आके उसको ओपन ना कर दे। अगर लॉक है तो कोई ऑन नहीं करेगा। अगर किस लिए लॉक किए हम एक वहाँ पे एक टैग लगा देते हैं जिसको हम LOCKOUT TAGOUT बोलते हैं। लॉक भी करते हैं, उसको टैग भी लगाते हैं। अगर कोई स्विच बोर्ड ऑन करने के लिए आता है तो सबसे पहले वहाँ पे टैग देखेगा, वो टैग को पढ़ेगा, इसको ऑन नहीं करना है, ये खतरा है, ये प्रोसेस, ये काम के लिए इसको लॉक किया गया है, टैग किया गया है, तो वो समझ जाएगा कि ये ऑन नहीं करना है। इससे क्या होता है, हमारा एक्सीडेंट अवॉइड होता है, एक्सीडेंट कम होता है। अब हम बात करेंगे कंपनी में LOCKOUT TAGOUT का क्या प्रोसेस होता है, उसका स्टेप बाय स्टेप हम आपको यहाँ पे बताएंगे। एग्जाम्पल के तौर पे एक कंपनी में मोटर रिपेयरिंग का काम करना है, उसके लिए क्या प्रोसेस है आइए देखते हैं। मोटर रिपेयरिंग काम करने से पहले सबसे पहले हम इलेक्ट्रिसिटी को डिस्कनेक्ट करेंगे। इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट वाला आके इसको डिस्कनेक्ट करेगा। उसके बाद से safety पर्सन आने का आके इसको इंस्पेक्ट करेगा, फिर एक टैग लगाएगा। safety पर्सन के द्वारा ये टैग लगाया जाता है और लॉक भी लगाया जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे LOTO कैसे फिलअप करते हैं, इसका फिलअप करने का क्या प्रोसेस है। अब हम बात करेंगे इसको फिलअप कैसे करते हैं। फिलअप करने के लिए यहाँ पे टैग नंबर रहता है, इसको कौन सा टैग नंबर है, ये safety पर्सन का एक रजिस्टर रहता है safety ऑफिस में, वो रजिस्टर मेंटेन होता है। LOTO का एक रजिस्टर रहता है, वो रजिस्टर में क्या सीरियल नंबर चल रहा है वो सीरियल नंबर यहाँ पे इशू होगा। फिर कौन सा दिन को ये इशू किया वो डेट रहेगा, फिर कितने बजे से स्टार्ट हुआ वहाँ पे टाइमिंग रहेगा। नेक्स्ट लोकेशन का रहता है, ये LOTO कौन से लोकेशन पे लगाया जा रहा है, वो A block, B block, C block, ऐसा ही ब्लॉक्स को लोकेशन का एरिया का डिस्क्रिप्शन रहेगा। नेक्स्ट इक्विपमेंट आता है, कौन सा इक्विपमेंट के पे ये लगाया जा रहा है, कुछ रिएक्टर हुआ या टैंक हुआ या इलेक्ट्रिकल पैनल्स हुआ या मोटर हुआ, ऐसे लगा सकते हैं। नेक्स्ट है रीज़न क्या है इसका लगाने का, सर्विस है, कैलिब्रेशन है, ऐसे कुछ रहता है। फिर नेक्स्ट रहता है टैग बाई, इसको कौन लगा रहा है, तो safety पर्सन लगाएगा तो उसका safety पर्सन का क्या नाम रहेगा, वो आदमी का नाम यहाँ पे रहेगा। नेक्स्ट उसका डेजिग्नेशन क्या है safety पर्सन का, ऑफिसर है, एग्जीक्यूटिव है, मैनेजर है, क्या है, वो यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे ऑफिसर रैंक का ये आदमी ये लोग वर्क करता है। फिर वह लगाने वाला का यहाँ पे साइन करेगा। नेक्स्ट फिर यही सेम फिलअप लोकेशन का, इक्विपमेंट का, रीज़न का, ऐसा सेम फिलअप रहेगा। उसके बाद से फिर यहाँ पे नंबर से ये ऊपर का नंबर यहाँ पे रहेगा। फिर इसके बाद से ये कैंसिल बाय, लास्ट में जो कौन कैंसिल कर रहा है उसका नाम और उसका सिग्नेचर रहेगा। ये सेम कलर फिलअप करने के बाद से लास्ट का ऑप्शन रहता है, ये कैंसिल बाय के लिए रहता है। जब ये प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो safety पर्सन यहाँ से कट करके लेके चला जाएगा। ले जाके जो बुक से ये टैग नंबर इशू किया है वो बुक में ले जाके उसको क्लोज करेगा, कैंसिल दिखा देगा। नेक्स्ट इसका सेकंड पेज का बात करेंगे, यहाँ पे कब इशू हो रहा है, डेट कौन सा है, इस टाइमिंग कौन सा है, यहाँ पे टाइमिंग रहता है। इस तरह से lockout tagout fill up करते हैं। गाइस हमारे channel को सपोर्ट करने के लिए रेड कलर का subscribe बटन को दबाकर हमारे channel को subscribe करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। Guys health and safety related आपके पास कोई भी क्वेश्चन या सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट जरूर करें, साथ ही साथ लाइक बटन को दबाना ना भूलें। And thanks for watching my video.